दोस्तों, महिंद्रा ने अपनी Mahindra Bolero Max 2.0 pickup launch की है। ये पिकअप दो टन पेलोड कैपेसिटी के साथ मार्केट में आई हुई है। तो आज हम देखने वाले हैं कि इसमें और महिंद्रा की जो पुरानी सबसे ज़्यादा पेलोड कैपेसिटी वाली पिकअप थी, महिंद्रा एक्स्ट्रा लॉन्ग जो 1.7 टन की पिकअप आती थी, इसमें और नई गाड़ी में क्या डिफरेंस है और क्या चीज़ कॉमन है। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल होने वाला है, आपको वीडियो अंत तक देखना है और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करो तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि आने वाले वीडियोज आपको मिलते रहें। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इंजन की। तो इसमें सबसे पहले महिंद्रा बोलेरो दो टन में यहाँ पर आपको 2.5 लीटर का चार सिलेंडर वाला B S six diesel engine देखने को मिलता है, जिसकी जो मैक्सिमम पावर रहती है 59.7 किलोवाट की रहती है और इसका मैक्सिमम टॉर्क आपको 220 न्यूटन मीटर देखने को मिलेगा। दोस्तों, बात करूं महिंद्रा 1.7 बोलेरो जो पिकअप आती है, जिसमें आप 1700 केजी का पेलोड लेके जा सकते हैं, उसके इंजन के बारे में, तो इसमें आपको 2.5 लीटर का चार सिलेंडर वाला B S six diesel engine देखने को मिलता है, जिसकी पावर 56 किलोवाट की रहती है और मैक्सिमम टॉर्क आपको 200 न्यूटन मीटर का देखने को मिलता है। तो क्लियरली इंजन को कंपेयर करने के बाद हमको ये पता चल रहा है कि महिंद्रा ने जो एग्जिस्टिंग इंजन है उसी को थोड़ा बहुत मॉडिफाई करके महिंद्रा की जो नई पिकअप है जो दो टन पेलोड कैपेसिटी के लिए आ रही है उसमें यहाँ पर यूज किया है। तो आपको इंजन में हल्का फुल्का चेंज देखने को मिलने वाला है। इंजन को कंपेयर करने के बाद आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे दोनों गाड़ियों के यहाँ पर क्लच के बारे में। तो दोस्तों, दोनों गाड़ियों में आपको सेम क्लच देखने को मिलेगा। यहाँ क्लच में आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। दोनों ही गाड़ियों में महिंद्रा ने सिंगल प्लेट ड्राई टाइप का क्लच यूज किया है, तो आपको दोनों ही गाड़ियों के क्लच में कोई भी डिफरेंस नहीं देखने को मिलेगा। बढ़ते हुए वीडियो में आगे और बात करेंगे दोनों गाड़ियों के गियर बॉक्स के बारे में। तो गियर बॉक्स में भी आपको कोई अंतर देखने को नहीं मिलेगा। दोनों गाड़ियों में five speed synchromesh gear box देखने को मिलेगा, जिसमें पाँच फॉरवर्ड और एक रिवर्स गियर का ऑप्शन रहता है। दोस्तों, अगर मैं बात करूं दोनों गाड़ियों के स्टीयरिंग के बारे में, तो दोनों ही गाड़ियों में आपको हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग लगा के दिया जाता है। यहाँ पर आपको हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग होने के कारण गाड़ी की जो रेंज होती है बढ़ जाती है और गाड़ी में ड्राइवर को थकान का सामना भी नहीं करना पड़ता। अगर मैं बात करूं दोनों के ब्रेकिंग सिस्टम के बारे में, तो यहाँ पर आपको ब्रेकिंग सिस्टम में भी कोई मेजर डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर दोनों ही गाड़ियों में महिंद्रा के द्वारा हाइड्रोलिक ब्रेकिंग सिस्टम लगा के दिया जाता है, जो कि हाइड्रोलिक फ्लूइड के द्वारा काम करता है। इसमें फ्रंट साइड में आपको दोनों गाड़ियों में हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक्स और दोनों गाड़ियों के रियर साइड यानी कि पीछे की तरफ आपको हाइड्रोलिक ड्रम ब्रेक्स देखने को मिलेंगे। तो आपको दोनों गाड़ियों में सिमिलर ब्रेकिंग सिस्टम देखने को मिलेगा। नेक्स्ट अगर बात करूं सस्पेंशन के बारे में, तो महिंद्रा बोलेरो दो टन में फ्रंट और रियर दोनों जगह आपको रिजिड लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन देखने को मिलेगा, जिसमें आपको क्या कहते हैं double acting hydraulic shock absorber लगा के दिए जाते हैं।
दोस्तों, अगर 1.7 टन पिकअप की सस्पेंशन की बात करूँ तो इसमें आपको फ्रंट और रियर दोनों जगह सेम सस्पेंशन देखने को मिलेगा, रिजिड लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन। यहाँ फ्रंट और रियर यानी कि आगे और पीछे दोनों तरफ आपको hydraulic double acting shock absorbers भी लगा के दिए जाते हैं। तो सस्पेंशन में भी आपको टाइप ऑफ सस्पेंशन में डिफरेंस नहीं देखने को मिलेगा। हो सकता है कि पेलोड कैपेसिटी बढ़ाने के लिए महिंद्रा ने नंबर ऑफ लीप्स को यहाँ पर बढ़ा दिया हो, जो कि दो टन वाली गाड़ी में यहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है। तो आपको सस्पेंशन यहाँ पर मजबूत दोनों गाड़ियों का देखने को मिलेगा। जो सस्पेंशन का टाइप है उसमें कोई अंतर देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों, इसमें जो हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर्स का इस्तेमाल होता है दोनों गाड़ियों में फ्रंट और रियर में, उसके कारण लीफ स्प्रिंग का प्रोटेक्शन बढ़ जाता है, साथ साथ गाड़ी का जो राइड कंफर्ट होता है वो बढ़ जाता है और दोनों गाड़ियों की पेलोड कैपेसिटी भी hydraulic double acting shock absorber से बढ़ जाती है। अब हम बात करने वाले हैं दोनों गाड़ियों के टायर्स के बारे में। तो बोलेरो दो टन में यहाँ पर आपको सेवन आर सिक्सटीन के टायर्स देखने को मिलेंगे। फ्रंट में दो टायर, रियर में दो टायर और एक स्पेयर टायर लगा के दिया जाता है। यहाँ पर आपको सोलह इंच के बड़े टायर्स देखने को मिलेंगे। अगर मैं बात करूँ बोलेरो 1.7 टन पिकअप के टायर्स की, तो इसमें आपको seven point seven R fifteen के टायर्स देखने को मिलेंगे, यानी कि आपको यहाँ पंद्रह इंच के टायर्स देखने को मिलेंगे। तो एक मेजर डिफरेंस निकल के आ रहा है कि टायर साइज को बढ़ा दिया गया है यहाँ पर बोलेरो दो टन वाली पिकअप में। महिंद्रा यहाँ पर बोलेरो 1.7 टन में भी फ्रंट में दो टायर, रियर में दो टायर और एक स्पेयर टायर आपको प्रदान करता है। तो मेजर डिफरेंस आपको यहाँ पर टायर साइज में देखने को मिल रहा है। दोस्तों, अगर मैं बात करूँ दोनों गाड़ियों की वेट कैपेसिटी के बारे में, तो यहाँ पर बोलेरो दो टन का जो जी वी डब्ल्यू यानी कि ग्रॉस व्हीकल वेट रहता है अड़तीस सौ पचानवे के जी का रहता है। अगर मैं इसके पेलोड कैपेसिटी की बात करूँ कि आप इसमें कितना लोड भर के ले जा सकते हैं, तो इसका पेलोड रहता है दो हज़ार के जी यानी कि दो टन। इस गाड़ी में आप दो टन तक का पेलोड लेके जा सकते हैं। वहीं जो बोलेरो महिंद्रा की बोलेरो 1.7 टन पिकअप आती है, इसका ग्रॉस व्हीकल वेट यानी कि जी वी डब्ल्यू रहता है चौंतीस सौ नब्बे के जी। वहीं इसकी पेलोड कैपेसिटी की बात करूं कि आप इसमें यानी कि बोलेरो 1.7 टन पिकअप में कितना पेलोड लेके जा सकते हैं, तो यहाँ पर आपको पेलोड कैपेसिटी मिलने वाली है 1700 केजी, जिसको अगर मैं टन में कन्वर्ट कन्वर्ट करूँगा तो 1.7 टन की पेलोड कैपेसिटी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। दोस्तों, क्लियरली आप देख सकते हैं कि दो टन वाली पिकअप में आप 300 केजी ज़्यादा वेट लेके जा सकते हैं। अब हम बात करेंगे दोनों गाड़ियों के यहाँ पर फ्यूल टैंक कैपेसिटी की। तो दोस्तों, यहाँ आपको दोनों ही गाड़ियों के फ्यूल टैंक कैपेसिटी में कोई अंतर देखने को नहीं मिलेगा। दोनों ही गाड़ियों में महिंद्रा ने एक ही कैपेसिटी का फ्यूल टैंक यूज किया है। यहाँ आपको 60 लीटर का फ्यूल टैंक महिंद्रा बोलेरो दो टन वाली पिकअप में देखने को मिलता है, जो कि नई रिसेंटली लॉन्च हुई है। वहीं जो महिंद्रा की पुरानी 1.7 टन वाली पिकअप आती थी, इसमें भी आपको पहले से 60 लीटर का फ्यूल टैंक महिंद्रा लगा के देता है। दोस्तों, पिकअप के लिए 60 लीटर का फ्यूल टैंक ठीक है, थोड़ा सा अगर बोलेरो दो टन में रेंज और बढ़ जाती तो और अच्छा रहता, जिससे कि फ्यूल ज़्यादा भरा जा सकता था। अगर मैं बात करूँ दोनों गाड़ियों के व्हीकल की डायमेंशंस की, तो इसमें व्हील बेस की बात करें तो महिंद्रा बोलेरो दो टन पिकअप का व्हील बेस आपको बत्तीस सौ नब्बे एम का मिलता है। वहीं जो 1.7 टन वाली पिकअप आती है, इसका व्हील बेस आपको बत्तीस सौ चौंसठ एम एम देखने को मिलता है, माइनर सा अंतर देखने को मिलेगा।
अगर लोड बॉडी की डायमेंशन की बात करें तो ये मैं आपको फिट में बताऊंगा। सबसे पहले बात करूंगा महिंद्रा दो टन पिकअप की लोड बॉडी की। तो इसमें लोड बॉडी की लेंथ 10 फीट रहती है, जो इस सेगमेंट की सबसे बड़ी लोड बॉडी की लेंथ के साथ आती है और विड्थ इसकी 5.9 फीट रहती है। वहीं जो महिंद्रा की 1.7 बोलेरो पिकअप आती है 1.7 टन की, तो इसकी लोड बॉडी की लेंथ 9 फीट के करीब रहती है और इसकी चौड़ाई की बात करूं तो 5.6 फीट की चौड़ाई यहां पर आपको देखने को मिलती है। तो यहां पर आपको मेजर डिफरेंस देखने को मिल रहा है। जो महिंद्रा की दो टन वाली पिकअप है उसमें महिंद्रा ने लोड बॉडी की डायमेंशंस को बड़ा कर दिया है, जिसके कारण इसकी लेंथ आपको एक फीट ज़्यादा मिल देखने को मिलती है compare to Bolero 1.7 ton pickup. और जो विड्थ है, विड्थ में भी आपको 0.3 फीट की यहाँ पर डिफरेंस देखने को मिल रही है। तो दोस्तों लोड बॉडी की जो डायमेंशंस है उनमें बहुत वेरिएशन देखने को मिल रहा है। अगर बात करूँ दोनों गाड़ियों के mileage की, तो यहाँ पर बोलेरो दो टन में आपको 14 से 17.2 किलोमीटर पर लीटर का mileage देखने को मिल सकता है। वहीं जो महिंद्रा की बोलेरो 1.7 टन पिकअप आती है, इसमें आपको 15 से 18 किलोमीटर पर लीटर का mileage देखने को मिल सकता है। जो हम आपको mileage बता रहे हैं बेस्ड ऑन इंटरनेट research बता रहे हैं। एग्जैक्ट mileage के लिए आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप एक बार नियरेस्ट महिंद्रा के शोरूम में जाके विजिट कीजिए और वहां आप पता कर सकते हैं। दोस्तों फाइनली बात करते हैं दोनों गाड़ियों के price के बारे में। तो यहाँ पर बोलेरो दो टन का जो price स्टार्ट हो रहा है 9.99 लाख रुपीज़ के एक्स शोरूम price से ये गाड़ी स्टार्ट हो रही है। वहीं जो महिंद्रा की यहाँ पर बोलेरो 1.7 टन की पिकअप आती है, इसका जो price स्टार्ट होता है 8.85 लाख रुपीज़ के एक्स शोरूम price से इसका price स्टार्ट होता है। दोस्तों जो हमने आपको price बताया है ये based on inter internet research दोनों गाड़ियों का एक्स शोरूम price बताया है। अगर आपको एग्जैक्ट या ऑन रोड price पता करना है तो रिक्वेस्ट करूंगा नियरेस्ट महिंद्रा के शोरूम में आप विजिट करके पता कीजिए। दोस्तों video कैसा लगा comment सेक्शन में बताइए। video को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।